मैं सुमेरू महराज केसरी और राजमाता अंजिना पुत्र हनुमान युवराज पत की शपत लेता हूँ मैं प्रतिग्या लेता हूँ अपने पत की मर्यादा और गरिमा का ध्यान रखोंगा युग्राज हनुमान की, जयुग्राज हनुमान की, जयुग्राज हनुमान की, जयुग्राज हनुमान जी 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 की, जयुग् हनुमान की माता अंजिना के पुखड़े पर दिखाई दे रही थी ये सोभाविक है देवी पुत्र की हर उपलब्धी पर सबसे अधिक प्रसंतातो मा को ही होती है योवराज अब आसन ग्रहन केज़ा है जी योवराज अब आसन ग्रहन के जाई योवराज अब आसन ग्रहन के जाई के जी नंदे निवराज की? जय अब आसन ग्रहन के जाई अब आसन ग्रहन के जाई योवराज बद की गरीमा बनाय रखना पुत्र योवराज अब आसन ग्रहन के जाई अब आसन ग्रहन के जाई मेरा आशिर्वाज तदेव तुम्हारे साथ रहेगा प्राणाम बायूदेव कल्यान हो पुत्र देवियंचना महराज केसरी आप दोनों को भी बहुत शुप कामना है प्राणा प्राम कल्यान प्राणाम प्राणाम क्योंके मैत्र की प्रतीत स्वरू बुद्रा है इसे स्विकार करो अजना हम स्वर्ग लोग से आपके पुत्र हनुमान को आशिरवाद देने आई हैं हनुमान इन्हें प्राणाम करो पुत्य अवश्य मा प्रणाम इन्हें भेट दो पुत्रों स्वर्ग लोग तो बड़ा ही सुन्दर होगा ना हाँ हनुमान देवराज इंद्र ने ये उपहार तुम्हारे लिए भेजा है देवराज इंद्र वो श्वेद गजराज वाले उन्हें मेरा प्रणाम कहिएगा और उस गजराज को मेरा बहुत सारा प्रेम कहिएगा अवश्य हनुमान तुम्हारा कल्यान हो कीर्टी बढ़े यश बढ़े जगत में सम्मान हो तुम्हारा चले चलो हम उप्भार देते हैं मित्र हनुमान को हाँ चलो चलो मेत्र ये उप्भार तुम्हारे लिए है हां मेत्र हम सब की ओर से धन्यवाद मित्रू और ये उप्भार तुम सब के लिए धन्यवाद मित्र देखां पुंजिकस्तला का पुत्र हनुमान कितना तेजस्वी और कैसी मनुहरी छवी वाला है हां चित्रा हमारा भी मन होता है कि हमारा भी कोई ऐसा पुत्र हो किन्तु हमें मा बनना वर्जित है पुंजिकस्तला को देखो अपसरा होके भी कैसे मा बन के गर्वित हो रही थी हां मा बनी वो एश्वर ये शाली बती का प्रेम पा रही है वो सुमेरु राज्य के महरानी बन बैठी है हमारे भाग ऐसे क्यों नहीं हो सकते हम अपने विनाश के लिए अब अतीबल से भी एक उपहार ले लो हनुमान हाहाहा इस मयावी खिलोने से खेलते ही तुम सदा के लिए दशानमते दास बनकर रह जाओगे हनुमान रुक्ये कौन है आप कहां से आएं मैं अतीबल बटुकपूर गाहों से आया हूँ बटुकपूर ये गाहों कहां है और इसमें क्या है दिखाइए मैं चानता हूँ इन्हें जब चक्रासोर से योध हुआ था ना तब ये सुमेरू में ही थे ये एक बालक को बचाते बचाते स्वाया में एक गढ़्धे में फच गए थे तम मैंने इन्हें बाहर निकाला था आप भी मेरे ले कोई उपहार लाए है हाँ हनुमान ये लो ये रहा तुम्हारा उपहार अतिबल ये लो ये माया विखिलो ना उसे जाकर दो क्या है इसके बीतर नहीं नहीं हनुमान अभी नहीं इसे बाद में खुलना कि अकेले में कुछ विशेस है इसमें तुम्हारे लिए हनुमान मैंने निश्य किया था जब तुम्हें युवराज बन जाओगे तुम्हें ये चमतकारी गदा प्रदान करेंगे ये गदा अपने निश्य किया था जब तुम्हें लक्ष पर प्रहार करने के पश्याद अपने स्थान पर स्वें वापस आ जाती है अरे वाँ चमतकारी गदा अंजना अब मैं चलना चाहूँगी अभी से? इतनी दूर से यहां तकाई हो तो कुछ समय हमारे साथ भी बिता नहीं अंजना कुछ समय मिला है तो सोच रही हो अब सरा संगम तीर थोलू फिर न जाने का बाना हो चित्रा और अंभा यहीं रुकेंगी अभी मेरे गुप्त चरों ने सूचना दी थी कि स्वर्ग लोग की अपसराएं सुमेरू गई है लाटते समय तो आकाश मार्ग से ही जाएंगी उर्वशी स्वर्ग लोग की अपसरा छोड़ो मुझे छोड़ो मुझे देशाने रावन ने एक बार जिसका हाथ पकड़ लिया उसे कोई नहीं बचा सकता रावन तुम्हें मिले समस्थ श्रापों और वर्दानों के बारे में जानती हूं मैं मेरी स्विकृति के बिना मुझे ले जाकर तुम अपनी मृत्यू को आमंतरण दोगे इसलिए उचित यहीं होगा कि तुम मुझे छोड़ दो इंद्र की प्रमुक रतांगने अब तो मेरे दर्बार में हमारे मनुरंजन के लिए प्रमुक नर्तकी बनोगी एसा कभी नहीं हो सकता रावण मैं स्वार्ग लोग ही जाऊंगी देवराज एंद्र से प्रेम करती हो एंद्र मेरे चड़नों की धूल से अधिक वो कुछ नहीं और यदि तुम उससे इतना प्रेम करती हो तो प्रित्वी लोग पर क्या कर नहीं थी हनुमान इन्हें प्रणाम करो पुत्र अवश्य मा बोलो और वश्य के सोच में डूब गई मैं अपनी पुरानी अपसरा सखी पूंजीक स्थला से सुमेरू मिलने गई थी सुमेरू में स्वर्ग की अपसरा क्या कर रही है उसे एक रिशी का श्राब था चाह तू भी वार्णरी हो जाएगी और आज वही अपसरा सुमेरू में दिव्यबालक हनुमान की माता बन इत्रा रही पहले तो देवताओं ने उसे जीवित किया फिर उसे हनुमान नाम दिया इतना ही नहीं लंकेश देवताओं ने उसे वर्दान में कुछ सक्तियां दी है जिनके बारे में अभी कुछ ग्यात नहीं हो पाया है लंकेश हो हनुमान जा स्वतंत्र किया तुम्हे जू रावन किससे भैभीत हो गए और मशेल है तो रावन के शब्द कोश में है ही नहीं बस दया अगई तुम पर वैसे भी दया का पात्र ही तो हो न तुम पुंजिक स्थना की भाती कभी मा तो नहीं बन सकते न तुम सदैविंद्र के दरबार में नाचती ही रहोगी कोई और सुख तो तुम्हें मिलने से रहा किस सोच में डूब गए और वशी जाओ जाकर उस उस स्वार्ती इंद्र से अपना अधिकार मांगो सत्य कहा अब या तो देवराजिंद्र को अंजना की भाती मुझे भी जीवन के सारे सुक भोगने का अधिकार देना होगा या फिर अंजना को स्वर्व वापस बुलाना होगा और इंद्र देव के कहने पर अंजना को सब कुछ छोड़कर वापस आना होगा कि मा मुझे सबने उपहार दिया किन्तु आपने तो मुझे उपहार दिया ही नहीं मैंने और तुम्हारे पिताश्री ने मिलकर तुम्हें गदा दी थी ना वो तो पिताश्री का उपहार था आपने तो मुझे कुछ भी नहीं दिया अच्छा तो क्या चाहिए मेरे पुत्र को अपनी मा से मां मेरे लिए सबसे बड़ा उपहार तो आप ही है बस आप मुझे कभी छोड़ कर मत जाना पुत्र मैं क्यों जाओंगी तुम्हें छोड़ कर हाँ अन्याय तो हुआ ही है मेरे साथ भी और स्वर्ग लोकी बाकी अपसराओं के साथ भी अगनी में खरत पड़ गया है रावन अब तो अगनी भड़के की ही हाँ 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 अन्याय को न्याय में परिवर्तित देवराजिंद्र को करना ही होगा मेरे प्रियतमिंद्र देथ आपको हमारे साथ म्याय करना ही होगा स्टरीक की जलन थूस की ठेर के समान होती है जिसमें थोड़ी सी भी चिंगारी डाल दो, विक्राल अगनी जनम देती है जाओ उर्वशी और जाकर अपनी जलन की अगनी से स्वर्ख लोग को भसं कर दो मिटादो इंद्र के सुख और चैन को अब पुर्वशी वो ही करेगी जो मैं चाहता मैं छील लूँगा उस वानरबालक हनुमान का सुरक्षा कवच हर संतान की सबसे बड़ी शक्ती और उसका सुरक्षा कवच होती है उसकी मा अंजना अब जविंद्र तुम्हे स्वर्ग लोग बुलाएगा तो तुम्हे तो जाना ही होगा और तुम जाओगी अपने बालक हनुमान को छोड़ कर जिसे मिले हैं बड़े बड़े वर्दान कें तु अभोध है वो होगा मेरे आक्रमन का परमलक्ष अंजना अब मेरी मायावी शक्तियों से अपने पुत्र हनुमान को कैसे बचाओगी बोलो अंजना कैसे बचाओगी अपने पुत्र अभोध पुत्र हनुमान को अरे वा इतने सुन्दर खिलोने ऐसा उपहार हर दिन मिल जाए तो बड़ा ही आनन आ जाएगा हुँ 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 किब अब इन खिल नउसे खेलना बंद करो और सोजाो रातफ सीग सब्छाओ ऑं अब सोजाओ किंतु मा मुझे तो नेंद्रही नहीं आ रही है और मुझे अपने कहलोने से भी तो खेलना है ना युव राज्ट अब तुम युवराज हो गए हो खिलोनों से खेलना तुम्हें शोबा नहीं देता है किन्तु पिताश्री मुझे उपहार में तो खिलोने ही मिले हैं ना अजina हनुमान अब युवराज बन गया है उसे सब कुछ सेखना होगा इसलिए अब तुम उसे अक्षरग्यान देना भी आरंब कर दो आप सत्य कह रहे हैं घालाज हनुमान को इन खिलोनों के संसार से बाहर आना होगा मैं कल ही इसके अक्षर ग्यान की शिक्षा आरंद कर दे लिए उत्र हनुमान, चलो, अब सो जाओ उत्र, सोने का प्रयत न करो, आजाएगे नीव अंजना, इसे लोरी सुना दो, अभी सो जाएगा सोजा के सरिनंदन, मेरे आनंदगन, मेरे आमुदवन वो करता चंचन यह कहता कंखन, माता करती बंदन, सोजा के सरिनंदन सोजा प्यारे, देख सोते तारे, जीव जन तो सारे, सब नीन से हारे सोते वन उपवन, सोजा के सरिनंदन करता प्यूश्स